हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक रेक्टेंगुलर शेप बनाती हुई नजर आ रही है। ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा आपको। यहाँ पर कुछ इस शेप की हथेली जो एक एनालिटिक टाइप की नेचर को शो करती है और काफी अच्छी लंबाई में है। और उसके साथ साथ अगर फिंगर्स को देखा जाए तो इनकी सूर्य फिंगर की लंबाई काफी ज्यादा है। अगर बृहस्पति फिंगर से कंपेयर किया जाए तो काफी अच्छी लंबाई में सूर्य फिंगर जो इन्हें काफी ज्यादा एडवेंचरस बनाती होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि के लगभग इक्वल होती हुई सूर्य फिंगर जो व्यक्ति को रिस्क टेकर बनाती है। ऐसे व्यक्ति इन्वेस्टमेंट्स करते समय भी कई बार रिस्क ले लेते हैं और लाइफ में वैसे भी कई अहम फैसले लेते समय रिस्क लेते हुए हिचकिचाते नहीं। और शनि फिंगर यहाँ पर इन्हें हार्ड वर्किंग नेचर दे रही है, लेकिन अगर बृहस्पति फिंगर को देखा जाए तो थोड़ी शॉर्ट होती हुई बृहस्पति फिंगर और थोड़ी सी टिल्टेशन है यहाँ पर बृहस्पति फिंगर में, जो शनि माउंट की तरफ झुकती हुई दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से स्पिरिचुअलिटी रहेगी, थोड़ी वैराग्य की भावना इनके भीतर रह सकती है। अदरवाइज काफी हार्ड वर्किंग नेचर है और कुछ इस तरह की बृहस्पति फिंगर होने की वजह से फैमिली से मिलने वाले सुखों में भी कमी रहने के चांसेस रहते हैं। और अगर देखी जाए इनकी मरकरी फिंगर तो थोड़ी शॉर्ट होती हुई जो यहाँ पर बिजनेस एक्यूमेन को कम कर रही है। आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी माउंट है वो भी लो सेट होता हुआ, मरकरी फिंगर भी थोड़ी शॉर्ट है, जिसकी वजह से यहाँ बिजनेस एक्यूमेन कम रहता है, शाइनेस जैसी प्रॉब्लम रहती है और मरकरी का वीक होना कहीं ना कहीं बिजनेस में लॉसेस भी करवा सकता है। ओवरऑल फिंगर्स यहाँ पर थिक नजर आ रही हैं जो इन्हें अच्छी फिजिकल एनर्जी और स्टैमिना देती हुई दिखाई दे रही हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और उसके बाद हम लाइंस को भी चेक करेंगे यहाँ पर क्या-क्या नजर आता है हमें। तो आप देख सकते हैं जो इनकी फिंगर्स हैं, जिसमें मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि यहाँ पर जो इनके माउंट्स हैं मरकरी और बृहस्पति ये थोड़े से लो सेट हैं, शनि और सूर्य काफी हाई सेट हैं। उसके अलावा यहाँ पर इनके हाथ में मुझे पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस बनता हुआ नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं इस एरिया में एक अधूरा गर्डल ऑफ वीनस बनता हुआ, अगर यह कंप्लीट हो तो कुछ इस तरह का गर्डल ऑफ वीनस, अगर यह पूरा अर्ध चंद्रमा की शेप बनाए तब इसको काफी अच्छा माना जाता है। इस तरह का कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस जिसके भी हाथ में होता है, ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज लिए होते हैं, लेकिन अधूरा गर्डल ऑफ वीनस होना ज्यादा शुभ नहीं माना जाता। इस तरह का गर्डल ऑफ वीनस व्यक्ति को मूड स्विंग जैसी दिक्कत देता है, टेंशन, तनाव जैसी दिक्कतों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। बेशक क्रिएटिविटी को यह थोड़ा सा बढ़ाता है, लेकिन ओवरऑल इसको बहुत अच्छा चिन्ह नहीं हम यहाँ पर मान सकते। और अगर इनके माउंट्स को देखा जाए तो बृहस्पति माउंट यहाँ पर उभरा हुआ है, बेशक थोड़ा लो सेट है, जिसकी वजह से नॉलेज गेन करने में थोड़ी सी दिक्कतें रह सकती हैं। अदरवाइज यहाँ पर अपवर्ड जाने वाली रेखा नजर आ रही है। यहाँ पर नीचे से शुरू होती हुई एक रेखा जो बृहस्पति माउंट तक बढ़ रही है और आगे चलकर माइंड की लाइन से निकलकर बृहस्पति माउंट तक पहुँचती हुई रेखा जो इन्हें काफी अच्छी प्रोग्रेस लाइफ में दिलवा सकती है। तो प्रोग्रेस की कमी यहाँ पर मुझे नजर नहीं आ रही बृहस्पति की तरफ से। तो आगे देखते हैं इनकी शनि माउंट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि माउंट यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। मुझे कोई भी बेनिफिक चिन्ह यहाँ पर शनि माउंट के ऊपर नजर नहीं आ रहा। और अगर शनि रेखा को भी देखा जाए तो वो भी बहुत ज्यादा सपोर्ट करती हुई नजर नहीं आ रही। कुछ इस तरह से ओवरलैपिंग के साथ शनि माउंट की तरफ बढ़ती हुई रेखा जो यहाँ पर वीकनेस शो कर रही है। लगभग यहाँ पर 40 के आसपास की एज के बाद यह रेखा कुछ कमजोर हो रही है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग 50 के आसपास की एज के बाद यह रेखा डिसअपियर हो रही है, यहाँ पर नजर नहीं आ रही, जो फाइनेंशियल दिक्कतों को शो करती है। और 40 के बाद से ही यह रेखा थोड़ी कमजोर है, तो इस एज के बाद स्ट्रगल जो है लाइफ में बढ़ गई होगी, क्योंकि यहाँ पर इनका शनि माउंट भी उभरा हुआ नहीं है। दबा हुआ शनि माउंट व्यक्ति को बहुत ज्यादा मेहनत करवाता है, तो काफी ज्यादा मेहनत वाले चांसेस यहाँ पर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और स्ट्रगल जो है थोड़ी सी आगे की लाइफ में भी रह सकती है। आगे देखा जाए इनके सूर्य माउंट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सूर्य माउंट जिसके ऊपर कोई भी सूर्य रेखा मुझे नजर नहीं आ रही। सूर्य रेखा का यहाँ पर ना होना यश और नेम एंड फेम मिलने में थोड़ी सी दिक्कतें पैदा करता है। अदरवाइज सूर्य माउंट काफी उभरा हुआ है, प्रोमिनेंट है और सूर्य रेखा भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होके काफी अच्छी लंबाई में है। इस तरह की सिचुएशन होने से व्यक्ति रिस्क टेकर तो होता ही है, कई बार शेयर मार्केट या किसी तरह की स्पेकुलेशन जैसी चीजों में भी इन्वेस्टमेंट कर लेता है और जिसकी वजह से नुकसान उठाने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि मरकरी का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी होता है। अगर व्यक्ति किसी तरह की स्पेकुलेशन, शेयर मार्केट या रिस्की चीज में ट्रेडिंग करे तो यहाँ पर मरकरी कमजोर नजर आ रहा है मुझे। दबा हुआ मरकरी का माउंट एक तो व्यक्ति को शाई बनाता है, कैलकुलेशंस में भी व्यक्ति कई बार वीकनेस महसूस करता है और इसी वजह से कई बार नुकसान उठाने के चांसेस भी बनते हैं।
ओवरऑल यहाँ तक हमने देखा सभी माउंट्स को, तो आगे बढ़ते हैं, इनकी लाइंस को चेक करते हैं। हार्ट लाइन बिल्कुल सीधी चलती हुई सिमियन लाइन जैसी सिचुएशन यहाँ पर बनती हुई आप देख सकते हैं। पूरी तरह से इसको सिमियन लाइन तो नहीं कहूँगा क्योंकि एक और रेखा यहाँ पर इनकी माइंड रेखा की जो कमी है पूरी कर रही है, लेकिन यह रेखा भी बिल्कुल सिमियन लाइन की तरह एक्ट कर रही है। ऐसे व्यक्ति थोड़े से जुनूनी होते हैं, वर्क अल्कोहलिक कह सकते हैं, और अगर साथ में फिंगर्स और अंगूठा भी काफ़ी स्ट्रांग नजर आए, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रांग इनका अंगूठा नजर आ रहा है, तो अग्रेसिव टाइप की पर्सनैलिटी भी रहती है। तो सिमियन लाइन होने की वजह से व्यक्ति कई बार अपनी फैमिली लाइफ को भी इग्नोर कर देता है, इस तरह के चांसेस भी रहते हैं। और किसी भी काम में अगर लग जाए तो पूरा समय उसी पर लगा देता है, जिसको हम कह सकते हैं कि किसी चीज़ की सनक हो सकती है, किसी भी काम में बहुत ज़्यादा डीप जा सकते हैं ऐसे व्यक्ति। और कई बार इस सनक की वजह से, इस ज़्यादा वर्क अल्कोहलिक होने की वजह से व्यक्ति को तरक्की मिलती है, लेकिन अगर अग्रेशन ज़्यादा बढ़ जाए तो वहाँ पर यह सिमियन रेखा कई बार नुकसान भी देती है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो हार्ट की लाइन के तौर पर यह बिल्कुल सीधी बढ़ती हुई बहुत ही प्रैक्टिकल बनाती है, और यहाँ पर जो इनका गुरु माउंट है वहाँ तक इसका पहुँचना व्यक्ति को ऑनेस्ट एंड लॉयल भी बनाता है। और ओवरऑल यहाँ पर जो पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस हम देख पा रहे हैं, इसकी वजह से व्यक्ति की जो नेचर है थोड़ी इमोशनल भी हो जाती है, थोड़ी फैमिली ओरिएंटेड भी हो जाती है, क्योंकि यह रेखा भी एक तरह से हार्ट लाइन की कमी को पूरी करती है। तो ओवरऑल यहाँ पर इनकी वर्क अल्कोहलिक नेचर में देख पा रहा हूँ। अगर माइंड लाइन की बात की जाए तो यहाँ अंदर से शुरू होती हुई माइंड लाइन कुछ इस तरह से चलती हुई, जो यहाँ पर शो करती है कि बहुत सारी प्लानिंग्स चलती रहती होंगी इनके माइंड में, और ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा प्लानिंग्स करते हैं, लेकिन जब एक्चुअल में उन प्लानिंग्स को इम्प्लीमेंट करने का समय आता है तब यह अपने प्लान्स को चेंज करते रहते हैं। कुछ इस तरह की नेचर यहाँ पर यह इनकी माइंड की लाइन दर्शा रही है। तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ दिक्कतें रहती हैं इम्प्लीमेंटेशन में, जब भी कोई प्लान्स करते हैं उनको इम्प्लीमेंट करने में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। और अगर देखा जाए इनके मंगल माउंट को, तो मंगल माउंट यहाँ पर काफी उभरा हुआ नजर आ रहा है, आप देख सकते हैं। अग्रेसिव नेचर यहाँ पर भी काफी क्लियर है, गुस्सा इनके स्वभाव में ज्यादा रह सकता है, जो इनके खुद के लिए भी हार्मफुल हो सकता है। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, यहाँ पर आपको दिखाना चाहूंगा इनकी लाइफ लाइन। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से बाहर की तरफ बढ़ती हुई और यहाँ पर एक फिश का चिन्ह क्रिएट करती हुई। फिश का चिन्ह जब भी केतु एरिया के ऊपर बनता है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ इस तरह से कंप्लीट फिश का चिन्ह बनता हुआ नजर आ रहा है।
इस तरह का चिन्ह जब भी बनता है तो व्यक्ति को विदेश यात्रा करवा सकता है, अचानक धन भी कई बार मिलता है, इनहेरिटेड प्रॉपर्टी मिलने के चांसेस रहते हैं। अगर पुरखों की कोई जमीन जायदाद हो तो अचानक से वो व्यक्ति को मिलने के चांसेस रहते हैं, इंश्योरेंस मनी मिलने के चांसेस रहते हैं और विदेश से धन कमाने के चांसेस भी यह जो फिश का चिन्ह है व्यक्ति को देता है। तो एक तरह से विपरीत राजयोग की तरह यह काम करता है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह के चांसेस भी इनको लाइफ में मिल सकते हैं। और अगर इनकी लाइफ लाइन को थोड़ा क्लोज लुक दी जाए तो आप देख सकते हैं लगभग 55 के आसपास की एज में ओवरलैपिंग है। यहाँ पर एक ब्रेक सी बनती हुई नजर आ रही है जो हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है। लगभग 55 के आसपास की एज में यहाँ पर जो हमें इस तरह की ब्रेक नजर आ रही है, ऐसी ही एक ब्रेक यहाँ पर पहले भी नजर आ रही है लगभग 25 के आसपास की एज में, जो किसी न किसी तरह की हेल्थ इश्यूज व्यक्ति को देती है। किसी तरह का एक्सीडेंट, चोट लगना या कोई ऐसी प्रॉब्लम होना जिसकी वजह से फाइनेंशियल लॉसेस भी व्यक्ति को हो सकते हैं। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनकी जो लाइफ लाइन है काफी लंबाई में है। लगभग यहाँ पर 80 के आसपास की एज को यह एंजॉय कर पाएंगे इस तरह की लंबी रेखा, और उसमें से एक रेखा, एक ब्रांच का ऊपर की तरफ निकलना व्यक्ति को काफी अच्छी प्रोग्रेस भी दिलवाता है। तो यहाँ तक हमने देखी इनकी सभी लाइंस। और चंद्र एरिया को देखा जाए तो यहाँ पर हल्की रेखाएं ऊपर की तरफ उठती नजर आ रही हैं जो विदेश यात्राएं दे सकती हैं। ओवरऑल कोई भी प्रॉब्लम मुझे इनके मून माउंट के ऊपर नजर नहीं आ रही। और अगर देखा जाए तो शुक्र माउंट थोड़ा सा वीक होता हुआ यहाँ पर भी एक तिल का चिन्ह बनना, और मैंने इनके बर्थ चार्ट को भी चेक किया, वहां पर भी शुक्र डेबिलिटेटेड है, कमजोर है, जिसकी वजह से फैमिली की तरफ से मिलने वाले जो सुख हैं उनमें कमी रहती है। और जो दूसरी चीज़ यहाँ पर सेक्सुअल डिसीजेस होने के चांसेस भी रहते हैं अगर शुक्र माउंट जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग ना हो। और जिस तरह से इनके हाथ में उभरा हुआ शुक्र है, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स इनको दे सकता है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम होने के चांसेस भी यह शुक्र माउंट इस तरह का उभरा हुआ शुक्र माउंट देता है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।